Hello everyone. Our today's topic is fundamental unit of life. तो फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ क्या होता है? लाइफ, जीवन, पूरी ज़िंदगी हमारी फंडामेंटल यूनिट। तो क्या कहना चाह रहा है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसकी लाइफ की फंडामेंटल यूनिट क्या है कि जिसके हाथ में पूरी पावर होती है, मतलब जो बेसिक यूनिट है हमारी लाइफ की वो क्या होती है। तो इसका एक सिंपल सा आंसर है, जैसे किसी बिल्डिंग को बनाने के लिए उसके बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या होते हैं, ब्रिक्स होती हैं, वैसे ही किसी बॉडी को बनाने के लिए जो फंडामेंटल यूनिट होती है, जो बेसिक यूनिट होती है, वो क्या होती है, सेल। तो हम पढ़ेंगे कि सेल कैसे बेसिक यूनिट है, कैसे उसकी discovery हुई, कैसे पता लगा लोगों को कि सेल नाम की भी कोई चीज़ होती है। ठीक है, तो सबसे पहले जो साइंटिस्ट था जिसने discovery की, Robert Hooke, इन्होंने 1665 में क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। ठीक है, वो जो एक्सपेरिमेंट था इन्होंने खुद के डिज़ाइन किए हुए माइक्रोस्कोप से, सेल्फ डिज़ाइन माइक्रोस्कोप, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। एक्सपेरिमेंट का जो रिजल्ट हुआ उसको किसमें ऑब्जर्व किया, जो खुद ने माइक्रोस्कोप डिज़ाइन किया था उसमें इन्होंने उसका रिजल्ट देखा। तो क्या किया इन्होंने, जो ट्री की बार्क होती है उससे कॉक निकाली और उस कॉक की थिन स्लाइस प्रिपेयर की, और इस थिन स्लाइस को किसके अंडर देखा, माइक्रोस्कोप के अंडर। तो इन्होंने क्या देखा कि क्या दिख रहा था इनको उस माइक्रोस्कोप के नीचे जब इन्होंने ऑब्जर्व किया, तो क्या ऑब्जर्व किया कि जो सेल्स, सेल्स मतलब उस टाइम पे सेल टर्म नहीं दी गई थी, इन्होंने ये देखा था कि कोई चीज़ है जो किसकी तरह दिख रही है, हनी कोम, जो मधुमक्खियों का छत्ता नहीं होता उसकी तरह ऑब्जर्व हो रही थी। ठीक है, हनी कोम की तरह इसके अंदर भी क्या थे, लिटिल कंपार्टमेंट्स थे। लिटिल कंपार्टमेंट्स, जैसे छोटे छोटे रूम होते हैं ना, वैसे ही इसमें छोटे छोटे लिटिल लिटिल कंपार्टमेंट्स थे। तो इन लिटिल कंपार्टमेंट्स को Robert Hooke ने क्या नाम दिया था, सेल। कि ये जो लिटिल कंपार्टमेंट्स हैं ये सेल हैं। किसी भी ऑर्गेनिज्म का कोई भी टुकड़ा लिया, जैसे जो कॉक होती है ये क्या होती है, जो सेकेंडरी ग्रोथ होती है ना प्लांट के अंदर, उसमें प्रिपेयर होती है। तो उसकी थिन स्लाइस ली थी, जब इसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखा तो हनी कोम की तरह जब इसकी ऑब्जर्वेशन हुई और उसमें लिटिल कंपार्टमेंट्स थे, तो इन लिटिल कंपार्टमेंट्स को Robert Hooke ने क्या कहा, सेल।
इसके बाद एक एक्सपेरिमेंट जो कि नॉर्मली लैब में परफॉर्म किया जाता है, क्या होता है एक्सपेरिमेंट जिसमें हम ऑब्जर्व करते हैं सेल्स को। हम किसी के एक्सपेरिमेंट, चलो ठीक है इन्होंने एक्सपेरिमेंट दिया, ये बताया इन्होंने कि सेल्स प्रेजेंट होती हैं, तो हम भी तो ऑब्जर्व करें सेल्स दिखती कैसी हैं। तो क्या हुआ, एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म होता है, लैब में कराया जाता है आप सबको। एक्सपेरिमेंट में क्या होता है, एक आपने अनियन बल्ब लिया, प्याज तो सबके घर में इजीली मिल ही जाता है। उस अनियन बल्ब को जैसे आप सैलेड काटते हैं तो उस टाइम पे उसको पील ऑफ करके और कट करते हैं ना, तो अंदर अलग-अलग लेयर निकल के आती हैं, तो उसमें से एक लेयर को आपने बाहर निकाल लिया। फिर उस लेयर की जो इनर साइड थी, उस इनर साइड से आपने एपिडर्मिस को पील ऑफ कर लिया। एपिडर्मिस को क्या कर लिया, पील ऑफ। आपने देखा भी हो प्याज खाते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है कि जो ऐसे वाली सरफेस होती है, ये अंदर वाली सरफेस, इसमें से कुछ वाइट वाइट निकल के आती है, एक पतली सी लेयर होती है बिल्कुल, ठीक है। तो हमने उस सरफेस को बाहर निकाला है, उस वाइट वाले सरफेस को, उसे बोलते हैं एपिडर्मिस, उसको हमने बाहर निकाला। अब इस पील ऑफ की हुई एपिडर्मिस को हमने क्या किया, एक वॉच ग्लास या फिर पेट्री डिश लिया, उसमें पानी था और इस लेयर को हमने, जैसे ये कोई पतली सी लेयर थी, यहाँ पे छोड़ दिया इस वॉच ग्लास में। इस वॉच ग्लास में इस पील ऑफ की हुई लेयर को हमने छोड़ा। इसका बेनिफिट क्या है कि ये जो है ड्राई अप नहीं होगी, ठीक है। सेकंड लेयर है ये फ्लैट रहेगी, मतलब इसकी कोई भी फोल्डिंग नहीं होगी। अगर फोल्ड हो जाएगी तो हमें क्लियर सेल्स नहीं दिखेंगी। वो सेल्स क्या होंगी, जैसे हमारे हाथ हैं ऐसे फोल्ड हो जाते हैं तो हमारे हाथ की पूरी सरफेस क्लियर नहीं दिखती ना, क्योंकि वो जो सेल्स है वो ओवरलैप हो जाती है आपस में, तो ड्राई अप नहीं होगा, फोल्डिंग नहीं होगी। फिर हम क्या करेंगे, एक स्लाइड लेंगे, ठीक है, ये स्लाइड ले ली। इस स्लाइड के ऊपर हमने एक वाटर ड्रॉप डाल दिया। क्या डाल दी, वाटर ड्रॉप। फिर इसके ऊपर हमने क्या डाला, ये पील ऑफ की हुई जो स्किन थी इसकी छोटा सा टुकड़ा लिया और ये इसके ऊपर डाल दिया। तो यहाँ पे भी ये ड्राई अप नहीं होगा और इसकी फोल्डिंग नहीं होगी। फिर हमने क्या किया, ऐसे तो हम माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करेंगे तो क्या होगा कि ये जो सेल्स हैं हमें क्लियर नहीं दिखेंगी इतनी। तो हम क्या करते हैं, एक सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं, आयोडीन सॉल्यूशन।
वो आयोडीन सॉल्यूशन इसके ऊपर डाल देंगे। यहाँ पे आयोडीन सॉल्यूशन डाल देंगे इसके ऊपर। फिर आयोडीन सॉल्यूशन डालने के बाद क्या करेंगे, इसके ऊपर हम कवर स्लिप अप्लाई करेंगे। ध्यान रहे कि कवर स्लिप आप अच्छे से अप्लाई करें उसके ऊपर, उसमें कोई भी एयर बबल नहीं आना चाहिए। जब कवर स्लिप अप्लाई करते हैं तो बहुत सारे एयर बबल उठ के आते हैं, उनकी वजह से दिक्कत क्या होती है कि हम जिस सेल को देखने की कोशिश कर रहे हैं उसकी बाउंड्री के ऊपर अगर एयर बबल आ गया तो हमें वो बाउंड्री क्लियरली विजिबल नहीं होती। तो क्या किया हमने, केयरफुली कवर स्लिप इसके ऊपर अप्लाई कर दी। अब क्या करेंगे, इस स्लाइड को हम माइक्रोस्कोप के ऊपर रख के ऑब्जर्व करेंगे। तो माइक्रोस्कोप के ऊपर जब हम ऑब्जर्व करेंगे तो इसका रिजल्ट निकल के आएगा कि हमें क्या दिखा। आपने सबने लैब में माइक्रोस्कोप देखा भी होगा। एक बार मैं आपको माइक्रोस्कोप के स्ट्रक्चर दिखा देती हूँ, कहाँ पे कैसे वर्किंग होती है। ये देखिए, ये माइक्रोस्कोप के स्ट्रक्चर है। हमने क्या किया, जो स्लाइड ली थी वो स्टेज पे, ये जो स्टेज होता है इस स्टेज के ऊपर हमने वो स्लाइड लगाई है। इस स्टेज पे हमने इस वे में स्लाइड लगाई कि नीचे क्या होता है कि माइक्रोस्कोप में जब भी कुछ देखना होता है हम विंडो के पास लेके जाते हैं मोस्टली माइक्रोस्कोप को, क्योंकि क्या होता है यहाँ मिरर होता है और मिरर तो आप अच्छे से जानते हैं, जब आप फेस देखते हैं अपना मिरर में धूप में खड़े होके तो क्या होता है, रिफ्लेक्शन आता है उसका। तो ये जो मिरर है इसके ऊपर जैसे ही लाइट रेज गिरेंगी तो ये रिफ्लेक्ट करेगा लाइट रेज को और लाइट रेज ऊपर की तरफ। ये जो स्लाइड रखी हुई थी, स्लाइड के ऊपर यहाँ स्पेसिमेन था हमारा, जो ये हमने ली थी ना पील ऑफ की हुई एपिडर्मिस, वो थी, उसमें से पास होते हुए ये यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लेंस होता है उसमें से पास होगी और यहाँ पे हमारी आँख होगी जो देख रही है, तो वहाँ पे हमारी आँख के अंदर क्या होता है, इमेज बन जाती है। अब ये इमेज बनेगी कैसे, ज़रूरी थोड़ी आप स्लाइड लगाओ स्लाइड लग, लगते ही आपको दिख जाए। अगर मान लो कुछ आपको नहीं दिख रहा है तो हम क्या करते हैं, कोर्स एडजस्टमेंट करते हैं। ये क्या करती है, ज़्यादा ऊपर नीचे करती है उसको, जिसकी वजह से अगर वो जो इमेज है वो हमें विजिबल नहीं हो रही है तो उसको फोकस में लेके आती है। फोकस में आ गई इमेज। अब अगर वो इमेज फोकस में आने के बाद ब्लर दिख रही है तो हम फाइन एडजस्टमेंट नोब का इस्तेमाल करते हैं, इसको हम रोटेट करते हैं जिससे कि जो ब्लर इमेज है वो क्लियर हो जाती है। जैसे कि आप फ़ोन में फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं तो स्क्रीन के ऊपर फोकस करने के लिए क्लिक करते हैं ना, तो वैसे ही ये फाइन एडजस्टमेंट भी क्या करता है, फोकस करता है उस इमेज को, उसे ब्लर नहीं होने देता। तो इस तरह से हमें इमेज दिखती है। तो जैसे ही क्या होता है कि हम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया हमने, तब हमने माइक्रोस्कोप में क्या देखा, कुछ लिटिल लिटिल कंपार्टमेंट्स थे इस तरीके के, बॉक्सेस लाइक देख लीजिए आप, ठीक है। इस तरह के कोई लिटिल कंपार्टमेंट्स थे। इन सब के अंदर क्या था? Nucleus. सेल के अंदर nucleus तो होता ही है ना, मेन कंट्रोल यूनिट, ठीक है। ये देखे इन्होंने, तब इनको ये नहीं पता था ये सेल थे। उसके बाद जब इन्होंने और discovery की तो उसके बाद पता चला कि ये जो लिटिल कंपार्टमेंट्स हैं इनको सेल्स बोलते हैं, ठीक है। ये सब सेल है। इस तरह से सेल की discovery हुई और सेल को हम क्या बोलते हैं? बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ, क्योंकि जो सेल्स हैं वो आपस में कंबाइन होके ही पूरी बॉडी फॉर्म करती हैं। पहले क्या होता है, पहले सेल्स में एक सेल बनी, फिर क्या होता है कि बहुत सारी, ये एक सेल है, बहुत सारी सेल ऐसे ही आपस में कंबाइन होती हैं, कंबाइन होके एक ग्रुप बनाती हैं और उस सेल्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं हम? टिश्यू, ठीक है। फिर बहुत सारे टिश्यूज़ होते हैं वो कंबाइन होते हैं, ये टिश्यूज़ कंबाइन हो गए और भी बहुत सारे एक दो टिश्यूज़ इसके साथ कंबाइन हो गए, तो उसके बाद बनता है ऑर्गन, जैसे कि लंग्स, लीवर, ठीक है, ये ऑर्गन बन गई। फिर उसके बाद बहुत सारे ऑर्गन्स कंबाइन होते हैं, ऑर्गन्स कंबाइन होके क्या बनाते हैं? ऑर्गन सिस्टम। जैसे कि हम एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें, उसमें किडनी होती है, रेटर्स होते हैं, यूरिनरी ब्लैडर होते हैं, ये सारे ऑर्गन्स कंबाइन होके एक सिस्टम की फॉर्मेशन कर रहे हैं और बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम कंबाइन होके एक पूरी बॉडी की फॉर्मेशन करते हैं। तो सेल को हम क्या बोल सकते हैं? बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ। इसके बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसकी क्या बोलते हैं ना कि भगवान ने हमारी रचना की है, तो सेल के बिना चाहे भगवान हो, जब तक सेल नहीं होगी तो रचना कहाँ से होगी, ठीक है। तो ये सब था एक्सपेरिमेंट के बारे में कि कैसे एक्सपेरिमेंट किया गया, कैसे इनको सेल्स को ऑब्जर्व किया गया। अब हम पढ़ते हैं कुछ डिस्कवरीज हैं जो याद होनी चाहिए। discovery सबसे पहले जो कि एक्सपेरिमेंट हमने देखा है, Robert Hooke एक साइंटिस्ट थे, 1665 में इन्होंने सेल्स को डिस्कवर किया। सेकंड आए Leeuwenhoek, इन्होंने 1674 में क्या डिस्कवर किया? pond water के अंदर free living cells को डिस्कवर किया। फिर आए Robert Brown. Robert Brown ने 1831 में nucleus की discovery की।
फिर आए परकिंजे। परकिंजे ने प्रोटोप्लाज्म टर्म दी 1839 में। प्रोटोप्लाज्म क्या होता है? एक रफ आपने सेल का डायग्राम तो देखा ही होगा। ये सेल की बाहर आउटर बाउंड्री है, ये nucleus होता है यहाँ। तो nucleus के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियोप्लाज्म। और यहाँ nucleus और बाउंड्री के बीच में, मेम्ब्रेन के बीच में क्या होता है? साइटोप्लाज्म। तो अगर साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म दोनों को अगर हम कंबाइन कर दें तो क्या बनता है हमारा? प्रोटोप्लाज्म। ठीक है, तो प्रोटोप्लाज्म टर्म किसने दी थी? परकिंजे ने 1839 में। फिर Schleiden and Schwann दो साइंटिस्ट थे, एक बॉटनिस्ट था, एक जूलॉजिस्ट था। 1838 एंड 1839 में इन्होंने सेल थ्योरी दी कि सेल की जो मेम्ब्रेन्स होती है उनमें क्या-क्या कंपोजिशन होती है, या आगे चल के आप फर्दर क्लासेस में पढ़ेंगे। तो इन्होंने सेल थ्योरी दी। फिर विर्चो एक साइंटिस्ट आया, इन्होंने 1855 में ये जो सेल थ्योरी इन्होंने Schleiden and Schwann ने दी थी, इस सेल थ्योरी को एक्सपेंड किया। कैसे? इन्होंने क्या बताया कि एक जो सेल होती है वो अपनी पहले वाली सेल से आती है। जैसे ह्यूमन बींग्स की बात करें, ह्यूमन बींग्स की बात करें, जैसे हम हमारे पेरेंट्स हैं, ठीक है, अगर पेरेंट्स ही नहीं होंगे तो फिर बच्चे कहाँ से आएंगे, ठीक है। तो वन सेल है, उसी से दूसरी जो सेल है फर्दर वो अराइज होती है। ये pre-existing cell है तो इसी सेल से आगे सेल्स आती है। अगर आपने देखा हो तो ये जैसे मान लो पेरेंट्स हैं, ये मम्मी लगा लो, ये पापा लगा लो, जो भी है, इन दोनों के कैरेक्टर मिलके एक ऑर्गेनिज्म बनता है, हम बनते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ है कि ये जो pre-existing cell थी इन्हीं से न्यू सेल अराइज हुई है, कहीं और से तो नहीं आ गई है, इन्हीं सेल से अराइज हुई है ये, ठीक है। तो ये सब आप, उम, अच्छे से पढ़ ला, होप्स हो कि आपको समझ आ गया हो। Thank you very much. Be safe and be happy.